Friend, welcome to my channel. आज देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोग को बहुत ही खूबसूरत ये पावदान या डोरमेट कह लीजिए उसकी डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड्स, आप पुरानी साड़ी और दुपट्टे का भी यूज कर सकते हैं। मैं ऊन का बना रही हूँ और आप दोनों चीज़ से बना सकते हैं। अगर आपके पास पुरानी ऊन पड़ी हुई हो या तो आप इसे साड़ी या दुपट्टे से भी बना सकते हैं। बहुत ही इजी डिज़ाइन है इसकी। देखिए मैंने यहाँ पे तीन कली बना ली है, टोटल इसकी बारह कली बनेगी। तो यहाँ पे मैंने तीन कली बनाया हुआ है, एक कली मैं आप लोग को बना के दिखाऊंगी। इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे अट्ठारह फंदे डाले हुए हैं। आप इससे बड़ा बनाइएगा, ये मैं आप लोग को छोटा सा बना के बता रही हूँ। बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है फ्रेंड्स। तो अगर आप लोग पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कर लें, क्योंकि अब गर्मियाँ स्टार्ट हो गई तो आप लोग के लिए बहुत ही अच्छे अच्छे डोरमेट, थाल पोस और तोरण के डिज़ाइन मिलेंगे। तो देखिए इसके लिए मैंने यहाँ पे अट्ठारह फंदे डाले हुए हैं। अब देखिए शुरू में आपने पहले दो सलाई बुन लेना है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे बुन लिया है दो सलाई। अब हमारी डिज़ाइन बनेगी तो पहले फंदे को हमने ऐसे उतार लेना है। पहले फंदे को उतारने के बाद ऊन को अपनी साइड लाएंगे। यहाँ पे दो फंदे का हम एक करेंगे। दो कलर हमने यहाँ पे लगाया है। आप बारह कली को बारह कलर में लगा सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आप बारह कलर वाला देखना चाहते हैं तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं, फिर मैं बारह कली बारह कलर से बना के आप लोग को दिखाऊंगी। तो आप लोग के पास अगर ऊन बच भी जाते हैं फिर भी आप उसका बना सकते हैं। इससे आप थाल कवर भी बना सकते हैं या तो डोरमेट, जैसे भी आप यूज करना हो। थाल कवर बनाना चाहें तो रेड और वाइट कलर का बनाइए फ्रेंड्स, बहुत ही प्यारा लगेगा। उसको आप चालीस फंदे का कर दें या तीस फंदे का, चालीस फंदे का करेंगे तो अच्छा रहेगा। अब देखिए यहाँ पे ये दो के मल्टीपल से ये डिज़ाइंस बनती है। यहाँ पे देखिए मैंने एक सिल्क थ्रेड की देखिए ये ऊन ली है चमक वाली, इसमें देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है और ये वर्धमान की है ब्लू कलर की। अब देखिए हमने यहाँ पे इतना बुन लिया और दो हम फंदे छोड़ देंगे। दो फंदे छोड़ने के बाद सलाई को पलट लेंगे और पीछे की साइड से सारे फंदे को हम उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करते हैं। देखिए हम फ्रंट साइड पे आ गए हैं। अब देखिए पहला फंदा हम एज स्टिच ऐसे उतार लेंगे, उसके बाद उनको अपनी साइड लाएंगे, दो फंदे का एक करेंगे। ये हमारी जाली वाली डिज़ाइन बन रही है। आप और भी अगर डिज़ाइनर देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, तभी हमको समझ में आएगा कि आप लोग को कैसी डिज़ाइन चाहिए। तो देखिए इसको आप साड़ी में भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए हम ऐसे ही ऊन को आगे करके और देखिए दो फंदे को एक साथ बुनेंगे। यहाँ पे मैंने नौ नंबर की सिलाई ली है। ऊन को एक साथ बुनने के बाद पहले हमने यहाँ पे दो फंदे छोड़े थे, अब हम यहाँ पे दो फंदे और छोड़ेंगे, यानी टोटल हमारे चार फंदे हो गए। हर सिलाई में हमने आते हुए पीछे की साइड से दो दो फंदे छोड़ते हुए जाना है और पीछे की साइड से सारे फंदे को उल्टा उल्टा बुनना है।
देखिए हम आगे की साइड से आ गए, एक फंदे को ऐसे उतार लेना है, ऊन को अपनी साइड लाएँगे, दो फंदे का एक करेंगे, फिर ऊन को अपनी साइड लाएँगे हम, दो फंदे का एक करेंगे। देखिए एक बार और आप लोग को दिखा दूँ, यहाँ पे देखिए दो फंदे को हम एक साथ बुनेंगे। ये जाली वाली डिज़ाइंस मैंने बहुत बार आप लोग को बताई है, उलन ब्लाउज़ में भी बनाना बताया है इसका, तो आप वही वाली डिज़ाइन मैं इसमें बना रही हूँ। तो मैंने देखा कि देखिए एक ऐसा इस पर लगेगा तो इस पर भी बहुत प्यारा आया है, तो मैंने सोचा आप लोग को भी बता दूँ। अब देखिए हमारे यहाँ पे छः फंदे आ गए, दो पहले छोड़ा, फिर दो छोड़ा, अब फिर तीसरी सिलाई में दो और छोड़ेंगे। पीछे की साइड से आपने हमेशा उल्टा उल्टा ही बुनना है। देखिए फ्रेंड्स, हम बीनते हुए दो दो का, सॉरी दो दो छोड़ते हुए अब यहाँ तक हम आ गए हैं। तो हमने आपको बताया है पीछे की साइड से हमेशा आपने उल्टा उल्टा बुनना है। बहुत इजी डिज़ाइन है, आप इसे चालीस फंदे में बनाएं तो बहुत ही प्यारा आएगा। इसलिए मैं आप लोग को छोटा बता रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे ये किसी काम का नहीं आने वाला है, हम यहाँ पे यूज नहीं कर सकते हैं Door mat वगैरह, तो इसलिए मैं आप लोग को साड़ी में भी नहीं बताती हूँ और ये बड़ा भी साइज़ नहीं बताती हूँ। तो इसके लिए अगर आप लोगों को बुरा लगे तो सॉरी। और ऐसे तो मैंने आप लोग को सारा मेज़रमेंट बता दिया है, तो आप लोग अच्छे अच्छे से आप बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे लास्ट में हमने ये फंदे यहाँ तक दो दो करते हुए छोड़ते हुए, ये ऑटोमेटिक आपको पता चल जाएगा जब आप दो दो छोड़ते हुए आएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसीलिए मैं आप लोग को बड़ा नहीं बना के दिखा रही हूँ, लेकिन आप इसके लिए मैंने सारी डिज़ाइंस भी मैं आप लोग को बताऊंगी एक से बढ़ के एक। और ऐसे देखिए हमारी कली ऐसे गोली सी बनती हुई गोल सा आएगा। जब ये हमारी छः कली पूरी कंप्लीट होगी तो ये ऐसे पूरी कली बनती हुई आएगी। अब देखिए हमने यहाँ पे भी ये हमारा कंप्लीट हो गया है, तो हम अब ये ये वाला कलर लगाएंगे, ऑरेंज कलर। तो ऑरेंज कलर को हम यहीं से लगा लेते हैं, आगे की साइड से हम लगा रहे हैं, आप चाहें तो पीछे की साइड से ऊन को जोड़ सकते हैं। अब देखिए ऑरेंज कलर को जो हम लगाएंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपने ये देखिए पीछे की साइड से हमारी कुछ ऐसी आएगी, आप चाहें तो इस साइड से भी लगा सकते हैं। तो ऑरेंज कलर जब हम दूसरा कलर लगाएंगे तो सारे फंदे को हमने आगे की साइड से सीधा सीधा बुन लेना है, डिज़ाइन नहीं बनेगी हमारी, और सारे फंदे को हम सीधा सीधा बुनेंगे और पीछे की साइड से सारे फंदे को उल्टा उल्टा बुन के आएंगे। देखिए अभी बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक भी फंदे को स्किप नहीं करना है। जब हम सेकंड कलर लगाएंगे तो हमने सारे फंदे को बुनना है दो सिलाई, एक सिलाई आगे से एक सिलाई पीछे से। तो पीछे की साइड से भी हम उस सीधा सीधा बुनेंगे आगे की साइड से भी। जब हम दूसरा कलर लगाएँगे तो दोनों साइड से हम सीधा सीधा बुनेंगे। उसके बाद फिर हमारी ये जाली वाली डिज़ाइन बनेगी। तो देखिए कितनी इजी डिज़ाइन है। आप इससे थाल कवर भी लगा बना सकते हैं। थाल कवर में आप ऑरेंज कलर, वाइट कलर ऐसे दो तीन कलर कॉम्बिनेशन लगा के बहुत ही प्यारा बनेगा। इसके पहले मैंने ऑरेंज और वाइट कलर में आप लोग को थाल पोज बनाना बताया। अगर आप लोग ने नहीं देखा है तो वीडियो में जाके देख सकते हैं। बहुत ही प्यारी वो डिज़ाइन है, वाइट और ऑरेंज कलर की इसी डिज़ाइन में है। अब देखिए यहाँ पे ऐसे आ गया और फिर हमारी अब ये फिर हमारी ऐसे ही डिज़ाइन रिपीट होते हुए आएगी। बस आपने एक चीज़ केयर करना है, जब भी आप सेकंड कलर लगाएं, जैसे देखिए हमने यहाँ पे सेकंड कलर लगाया है ब्लू वाला, तो हम आगे की साइड से एक सिलाई बुन लिए हैं सीधा सीधा, फिर पीछे की साइड से भी सीधा सीधा, देखिए जैसे इसमें बुन। अब हम क्या करेंगे, एक फंदे को उतार के फिर उनको अपनी साइड ला के दो फंदे का एक करेंगे। ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा लगेगा, तो आप लोग ज़रूर बनाएं। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.